Welcome back to our YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। और यहाँ पर हम कुछ स्टॉक्स के बारे में भी आपको बताते हैं जो हमारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमारे ब्रेकआउट के लिए होते हैं। और जो स्टॉक्स हमने आपको पहले बताए थे आज उनका यहाँ पर कुछ का हमारा टारगेट्स भी हमारे यहाँ पर आए हैं। अगर आप यहाँ पर देखें अगर आप यहाँ पर देखें तो हमने मॉर्निंग में आपको fin nifty की कॉल पोजीशन यहाँ पर दी थी twenty four thousand one fifty की सी हमने आपको बताई थी यहाँ पर वन फोर्टी पर। और आप देख सकते हैं जब इसका यहाँ पर हमारा ऑर्डर एक्टिव हुआ था तो आज इसने सारा दिन यहाँ पर हमें fin nifty में वन साइडेड मूव देखने को मिल रहा है। और इस ट्रेड ने हमारा वन फोर्टी से लेकर यहाँ पर थ्री नाइन्टी सिक्स का यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर हाई लगाया है। उसके बाद कुछ हमने यहाँ पर अपनी ट्रेड्स को भी लिया था। मिड कैप में मॉर्निंग में हमने आपको जो ट्रेंड लाइन यहाँ से ब्रेक भेजी थी, इसका यहाँ से हमें ब्रेक डाउन देखने को मिला था। और उसके बाद ये हमारी यहाँ से हंड्रेड पॉइंट के ऑलमोस्ट हमारी ये यहाँ से डाउन साइड थी। देन हमने आपको अगेन फिर से यहाँ पर कुछ स्टॉक्स हमने इंटरडे के लिए आपके यहाँ पर भेजे थे। फिर nifty में कल मैंने आपको बताया था कि twenty four thousand forty six का जो लेवल था हमारे लिए इंपॉर्टेंट था। कल की वीडियो में मैंने आपको अच्छे से ये एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दी थी कि आप कल कैसे यहाँ पर ट्रेड बनाकर चल सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि आज हमें यहाँ से इसका 300 पॉइंट का मूव हमें यहाँ पर अपसाइड देखने को मिला है। उसके बाद भी ये हमारे यहाँ पर काफ़ी साइड काफ़ी ज़्यादा अपसाइड यहाँ पर गई थी। आप देख सकते हैं कि वन वे मूव हमारा यहाँ पर इसमें बना हुआ था। उसके बाद की बात करें तो आप देख सकते हैं कि अगेन हमने आपको यहाँ पर एक पुट पोजीशन दी थी और वो हमने आपको किसके बेसिस पर दी थी, fin nifty में मैंने आपको 15 मिनट में बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न हमने बताया था आपको, क्योंकि 53,000 का जो हमारे लिए साइकोलॉजी लेवल था इंपॉर्टेंट हमारा रजिस्टेंस था और आज यहीं से हमें सेलिंग देखने को मिली है। आप देख सकते हैं कि 325 पर मैंने आपको ये पुट पोजीशन बताई थी और इसका ऑर्डर भी एक्टिव होने के बाद इसने डायरेक्ट यहाँ पर 432 का हाई लगाया। आप देखें तो 160 पॉइंट ये हमारी यहाँ से डायरेक्ट डाउन साइड थी, यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। nifty ने भी जब अपनी सपोर्ट एंड लाइन को यहाँ से ब्रेक किया था देन 160 पॉइंट ये यहाँ पर डाउन साइड थी। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप nifty में कैसे ट्रेड करके चलेंगे, क्योंकि कल nifty की वीकली expiry है। सबसे पहले हम इसके यहाँ पर 15 मिनट के चार्ट को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि सबसे पहले अगर हम बात करें तो अभी हमारी मार्केट के यहाँ पर क्लोज होने में यहाँ पर टाइम है। तो आप देख सकते हैं कि 13 से लेकर आज तक हमारी जो मार्केट की कंसोलिडेशन यहाँ पर बनी हुई थी, ये 13 की, ये 16 की, देन ये 17 की, और अगर आज 18 की भी बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट आज हमारी यहाँ पर कंसोलिडेट थी मॉर्निंग में nifty, और जो इसने आज यहाँ पर हाई लगाया है वो 25,482 का हमारा यहाँ पर लगाया है, यानी 25,000 जो 500 हमारे लिए इम्पोर्टेंट यानी साइकोलॉजी हमारे लिए लेवल बना हुआ है, आज हमें वहीं से सेलिंग देखने को मिली है। और आप देख सकते हैं कि इसने वहीं का सपोर्ट लिया है जो हमारे लिए पहले इम्पोर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट बना हुआ था 13 डेट से। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस रेंज के बीच में ही मार्केट हमारी थी।
बट आपकी अगर बात करें तो ये एक ट्रेंड लाइन थी, इस ट्रेंड लाइन के बेसिस पर आप अपनी यहाँ पर ट्रेड को बनाकर चल सकते थे। जब इसका यहाँ से हमारा ब्रेक डाउन हुआ तो फर्स्ट टारगेट हमारा यही बनता था, जो कि हमारे लिए पहले भी इम्पॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट का काम कर चुका है, यानी 25,300, जो कि एक साइकोलॉजी हमारा लेवल यहाँ पर बना हुआ है। तो आप देखिए यहीं से ही हमें अगेन यहाँ पर बाइंग देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं कि मार्केट यहाँ पर हमारी कंसोलिडेट हुई और कंसोलिडेशन होने के बाद इसका ब्रेकआउट हमें अपसाइड देखने को मिला है। तो कल ये दो लेवल हैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट यहाँ पर रहेंगे। एक तो है 25,500 का लेवल और दूसरा है 25,000 यहाँ पर 300 का लेवल। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट आपको पता है कि आज यहाँ पर यूएस फेड की भी मीटिंग हमारी यहाँ पर है। बेसिस पर कल मार्केट में हमें एक बड़ा मूव यहाँ पर देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर हमारी मार्केट कल को इस रेंज में ही कहीं पर ओपन होती है, इसी कंसोलिडेशन रेंज में, यानी इस 200 पॉइंट की रेंज में कहीं पर ओपन होती है, तो आपके लिए कल को बेस्ट ट्रेड रहेगी। इसका ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन होने पर आप अपनी यहाँ पर फ्रेश एंट्री आप लेकर यहाँ पर चल सकते हैं। लेकिन अगर हमें कल को इसके अपसाइड ही यहाँ पर मार्केट मिल जाती है, यानी कुछ ज़्यादा ही गैप अप ओपन हो जाती है, तो आपको वेट करना है एक प्राइस एक्शन का, देन आप अपनी यहाँ पर एंट्री को बनाकर चलेंगे। हाँ, अगर गैप डाउन ओपन होती है तो भी आप एक प्राइस एक्शन का वेट करेंगे, यानी अगर यहाँ पर हमारी गैप डाउन ओपन होती है, कुछ हंड्रेड पॉइंट डाउन होती है, यानी थ्री हंड्रेड के लेवल का ही वो ब्रेक करके डाउन साइड ओपन होती है, तो आप एक प्राइस एक्शन का वेट करेंगे, देन अपनी एंट्री को बनाकर चलेंगे। और दूसरा जो हमारी यहाँ पर स्ट्रेटेजी होती है मॉर्निंग में फर्स्ट फाइव मिनट की और फिफ्टीन मिनट की, उसके बेसिस पर आप अपनी यहाँ पर ट्रेड को बनाकर चल सकते हैं। तो चलिए फिर अब अपने सबसे पहले इंपॉर्टेंट यहाँ पर वन डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं कि हमारा यहाँ पर क्या बना हुआ है। क्योंकि अगर हम इसके वन डे टाइम फ्रेम की भी बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट यहाँ पर फोर डेज से कंसोलिडेशन कंसोलिडेट हो रही है। तो अगर आप देखें तो आज यहाँ पर एक बियरिश पैटर्न की ही हमारी यहाँ पर फॉर्मेशन हो रही है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर फोर डेज से देखें तो ये डोजी टाइप की ही कैंडल स्टिक हमारी यहाँ पर बनी हुई है। तो अगर कल का ये लो ब्रेक हो जाता है 25,300 का, तो देन आपको कल को मार्केट यहाँ पर 25,000 तक आपको यहाँ पर शो हो सकती है। आप सिर्फ अप साइड के लिए कब जाएंगे, जब ये 500 का लेवल हमारा यहाँ से ब्रेक होगा, देन ही आप अपनी यहाँ पर अप साइड के लिए जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पर 300 के पास ओपन होती है और उसका ब्रेक डाउन देती है तो देन आप यहाँ पर अपनी सेल साइड की ही पोजीशन को बनाकर चलेंगे। तो चलिए फिर अब अपने इंपॉर्टेंट यहाँ पर रजिस्टेंस और सपोर्ट जान लेते हैं कि आपके लिए क्या रहेंगे, यानी आप प्रॉफिट बुकिंग करके कहाँ चलेंगे।
तो सबसे पहले जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा वो 25,430 का रहेगा, देन 25,500 का रहेगा, देन 25,550 का, देन 25,600 का। यानी जो हमारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल कर हमारे आएंगे वो हमारे ऑप्शन चेन के डाटा के हिसाब से यहाँ पर रहने वाले हैं। सपोर्ट की बात करें तो 25,283 का, 25,198 का, देन 25,129 का, देन 25,083 का। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट रहेंगे। और जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो 25,000 का हमारे लिए यहाँ पर रहेगा कि अगर आपको यहाँ पर भी मार्केट मिलती है, यानी गैप डाउन भी आती है, यहाँ तक अगर आपको आती है तो मॉर्निंग में भी आप अपने यहाँ पर जीरो टू हीरो ट्रेड बनाकर चल सकते हैं। और यहीं से भी आप अगर इस लेवल पर आपको मिलती है 25,000 के लेवल पर, तो यहाँ से आप अपसाइड के लिए जा सकते हैं। तो एक फास्ट मूव आपको यहाँ पर अगेन अपसाइड देखने को मिलेगा, क्योंकि है हमारी इस लेवल पर 25,000 के लेवल पर सबसे ज़्यादा हमारी यहाँ पर रहेगी। वैसे तो सब कुछ हम साथ के साथ आपको अपडेट करते ही रहेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.